शुक्रवार को हुई M.I.C. की बैठक में कुल दस प्रकरणों पर सभी सदस्यों की सहमती बनी और उसे पारित कर दिया गया इस बैठक में एक महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए शहर के विकास में एक नए अध्याय के शुरुवात की गई जिसके तहट जी इरोट किनारे संजय नगर वार्ड नौ में वर्क नियर होम के उद्येश को लेकर भव्य भिलाई बिजनस टावर का निर्माड करने की महापौर परिशद द्वारा सैध्धान्तिक स्विक्रिती फ्रदान की गई तीन एकड के रिक्त पड़ी भूमी में से 30,000 वर्क फीट भूमी पर निगम द्वारा स्टिल्ड पार्किंग सहिद 6 तला का भव्य वानिज भवन के रूप में भिलाई बिजनस टावर का निर्माड कराया जाएगा इस भवन के निर्माड में कुल 160.6 करोड की लागत आने की संभावना है यह भवन यकीनल भिलाई की विकास गाथा का स्वर्निम अध्याय साबित होगा आज की महापौर परिशद में लगबग 11 बारा एजन्डे थे और सभी को महापौर परिशद के सभी साथियों के साथ उस पर विचारवी मश्क करके सरुसम्मत्य से परिज किया है सभी जितने एजन्डे थे उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी सुची बार जानकारी मैं दे दूंगा आपको और सभी जो जितने भी विशाय थे उस पर सभी पर विश्द चरजा के बाद सबको सरुसम्मत्य से परिज किया गया है उसमें एक मुख्य विशे था जो शहर के विकास से सम्मंदित था शहर को एक नई सौगात आज की महापर परिश्द दे रही है उसमें जी रोड के साथ पैरलर जो संजे नगर बूला जाता है संजे नगर तालाब के पास वाले जो जमीन जो दगबग तीन साड़े तीने कर जमीन थी उसके उपर एक बहुत ही बढ़िया एक प्रस्ताव आज महापर परिश्द में पारित हुआ है जो आने वाले समय के लिए शहर को एक नई पहचान देगा शहर के नगर निगम छेत्र में आये का एक स्थाई साधन बनेगा और हम लोगों के लिए एक अच्छा हमा प्रस्ताप्दूर एक याचा का लोगों के लाव में प्रस्तावा एक वाव धार कॉन में प्रस्बास्तारक्सबाद।